हेलो वीवर्स, असलोब लेकूम, वेलकम टू सिदर किचेन स्क्वर, आज हम बनाने वाले हैं चिकन गिर्वी मसाला, अगर आपको मेरे रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज इसे लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर तो चलिए देख लेटे हैं इसे की बनाना कैसे है इसे बनाने केशन लें हमें चिकन है इसे हम फनाने के लिए शेक선 इक शरता नीट जोट के लिए लाल मिर्शी डालेंगे हैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करके इसे हम ऐसे ही ढखके फ्रीज में रखने की ज़ोत नहीं है ऐसे हम बाहर में इसको आदे गंटे के लिए रख देंगे इसको मेरीनिट करने से क्या होगा हमारा चिकन जो है बहुत ही जुसी बनेगा औरहोवाच जल्द ही फक प्पर जायेगा तो चली नियू देखकी हमंें ग्रेवी बनाने के लिए क्लिए क्लिए दो बड़े प्यास हमने अंजरी कटकर लिए चार लॉंग है दो तेज पत्ता है और हाफ टीस्पून इसमें हमने दालचीनी का पाउडर लिया तो चलिए देख लिए तब क्या करना है आदा गंटा हो चुका है तो हमने जो यह चिकन लिया था इसको हम कड़ाई में डाल देंगे हम इसमें कुछ भी नहीं डालना ना ओइ दूसरी तरफ एक दूसरी कड़ाई ले लेते हैं अब इसमें हम ऑईल डालें लंगर फोटीस्पून अब जो हम थो मैंने खड़े मसाले आपको दिखाये थे वह खड़े मसाले हम इसको इसमें डाल देंगे इसको हलका सा हमें सौते कर लेना है और इसमें डालेंगे हम अपनी प्यास बारी कटी हुई इसको अच्छे से भून ले देखे इसको लाल करनी है हमें अब ये प्यास हलके के लाल होनी शुरू हो गई है अब इसके लाल होते ही इसमें हम अदरक और लसन का पेज़ डाल देंगे और इसके साथ भी हम इसको एक मिनट के लिए भून लेंगे अब एक मिनट बाद हम इसमें अपना मसाले डाल देंगे जो सुखे मसाले मैंने आपको बताया थे अब यह नारियल का बुरादा अभी नहीं डालेंगे इसे बाद में डालेंगे अब इस मसालों के साथ हमको इसको भून लेना है एक मिनट के लिए भूने थोड़ा सा पानी डाल के इसको भूनना है पानी अट कर लिए हमने ऐसे मिक्स करें देखे भून गया अब इसमें हम दो चमच घी डालेंगे गी डालने से क्या होता है इसमें बहुत ही अच्छी खुश्बू आ जाती है और इसका फ्लेवर भी बहुत ज़ादे इनहेंस हो जाता है देखे मसाला देखे भून चुका है अब इसके अंदर हम दालचीनी का पाउडर डाल देंगे दालचीनी का पाउडर डालके इसको मिक्स कर ले देखिए ये काफी तेल छोड़ चुका है थोड़ा सा पाई डाल देंगे हम गरेवी को पकाने के लिए इसमें बारीक कटे हुए टेमाटर डाल देंगे जो दो बड़े हमने बड़े टेमाटर लिए थे इसको मिक्स कर लें अब इससे हम ढखके पकाएंगे पांच मिनट के लिए पांच मिनट में इसकी ग्रेवी तैयार हो जाएए अब दूसरी तरफ देख लेते जो हमने चिकन रखा हुआ था यह गल चुकी है और इसका इसमें थोड़ा सा भी पानी है इसको ऐसी खुले में पानी इसका सुखा लेंगे हाई फ्लेम करके देखें पांच मिनट में यह सूख गया है और दूसरी तरफ हमारी ग्रेवी भी तैयार हो गई है अब हम क्या करेंगे इस ग्रेवी में हमने चुकन भून लिया था है इस चुकन को हम इसके अंदर डाल देंगे अब हमारा मसाला भी तैयार है चिकन भी हमारी गल चुकी है तो हम इसे मिक्स करेंगे और ज्यादा देर के लिए पांच साथ मिनट के लिए ही इसको पकाएंगे और यह अच्छे से पक जाएगा हमारा बहुत ही पंदरा मिनट के अंदर हमारा चिकन बनके क्योंकि हम दही डालने के बाद नमक डालेंगे अब इसमें हम नारेल का बुरादा डाल देंगे इसको मिक्स कर लेंगे अब इसके अंदर हम ग्रेवी रखने के लिए थोड़ा सा पानी डालेंगे आपको जितनी ग्रेवी रखनी हो उतना पानी डालें आप देखे, दो मिनट बाद हम इसमें नमक डाला है, वन एंड हाफ टीस्पून इसमें नमक डालेंगे, आप अपने टेस्ट के कॉर्डिंग भी नमक डाल सकते हैं, ज्यादा पसंद करते हो तो आप ज्यादा डाल लें, इसको ऐसे ही खुले में ही दो मिनट के लिए भूनेंगे, ऐसी चम्मच चलाते हो इसको, थोड़ा सा गरम मसाला डाल दें इसके अंदर, इससे इसका फ्लीवर और भी अच्छा आएगा, अब इसको मिक्स कर लें, बस अब हमारा चिकन रेडी है, अब हम फ्लेम को आफ कर लेंगे, चलिए अब इसे डिश आउट कर लेते हैं, चलिए फिर हम भी लेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए, अल्ला हाफेज,